Hello everyone, welcome back to the channel. मैं हूं मनु और आप देख रहे हैं manumohindracapture. वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को प्रेस कर लें ताकि मेरे आने वाले न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। अक्सर आपने देखा होगा कि घर में, रूम में, बालकोनी में, किचन में खाने पीने की चीज़ों के आसपास चींटियाँ अपना डेरा लगा ही लेती हैं। इनके काटने से कई बार तो स्किन एलर्जी भी हो जाती है। खाने के सामान पर चींटियों को देखकर गुस्सा तो बहुत आता है, बार बार सफाई भी करते हैं, हल्दी, नींबू, लक्ष्मण रेखा, पता नहीं हम क्या क्या ट्राई करते हैं, लेकिन फिर भी चींटियाँ आ जाती हैं। इन सारी चीज़ों का इन पर कोई असर नहीं पड़ता है। शायद ये भी पढ़ी लिखी हो गई हैं। फूड आइटम पर चींटियाँ आती हैं तो उससे हमें पेट का इन्फेक्शन होने का भी डर रहता है, क्योंकि चींटियाँ जो हैं वो मरे हुए कीड़े मकोड़ों को भी खाती हैं। तो आज मैं आपके लिए इन चींटियों का एक ऐसा परमानेंट सॉल्यूशन लेकर आई हूँ जो इससे पहले आपने कहीं भी देखा नहीं होगा, सुना नहीं होगा, ये मेरी गारंटी है।
सर्दी के मौसम में जब होंठ फटते हैं या पैर की एड़ियाँ फट जाती हैं तो हम अक्सर वैसलीन का प्रयोग करते हैं फटी हुई एड़ियों को ठीक करने के लिए और सूखे होठों को ठीक करने के लिए। लेकिन इसी वैसलीन से हम चींटियों को भी भगा सकते हैं। हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, इसी वैसलीन का यूज़ करके हम चींटियों को भी भगा सकते हैं। जिस जगह से भी चींटियाँ घर के अंदर एंटर कर रही हैं वहाँ पर बस आप ज़मीन पर इस वैसलीन को अप्लाई कर दीजिए, फिर देखिए आप इस वैसलीन का कमाल। चींटियाँ बिल्कुल भी आपके घर में नहीं आएंगी। किसी भी जगह पर जहाँ भी चींटियाँ आ रही हैं बस वहाँ पर आप ज़मीन पर वैसलीन को अप्लाई कर दीजिए, चींटियाँ वहाँ से दूर भाग जाएंगी।
वैसलीन से चींटियाँ कैसे तुरंत गायब होती हैं ये मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगी। मुझे गार्डनिंग का शौक़ है, इसलिए मैंने खूब सारे गमले लगा रखे हैं। गमलों में जो मिट्टी है उसमें ये चींटियाँ अक्सर आती रहती हैं, तो इनका परमानेंट सॉल्यूशन मैं इसी वैसलीन से ही करती हूँ। ये देखिए स्टैंड के आसपास कितनी चींटियाँ हैं और मैंने यहाँ पर इनके निकलने के रास्ते के आसपास वैसलीन को अप्लाई किया है, तो ये कैसे अपना रास्ता पूरा चेंज कर ले रही हैं। तो आप भी इस वैसलीन वाले ट्रिक को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। घर में अगर आपके बेड पर भी चींटियाँ आ रही हैं तो जो बेड के नीचे आपके पैर होते हैं वहाँ पर आप वैसलीन लगा दीजिए, तो बेड पर भी कभी भी चींटियाँ नहीं चढ़ेंगी। वीडियो में मैंने आपको वैसलीन का लाइव प्रूफ दिखाया है। अगर वीडियो आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगे तो इसे अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें ताकि ये इन्फॉर्मेशन और लोगों के लिए भी हेल्पफुल हो। और वीडियो आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।
नीचे कमेंट बॉक्स में वीडियो के रिगार्डिंग अपनी कमेंट्स ज़रूर दीजिएगा। आपकी लाइक कमेंट हमें मोटिवेट करते हैं कि इस तरह के और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हम आपके लिए लेकर आते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Till then bye bye.